हाय दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel अनुभव रवि के मैथ्स में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम करने जा रहे हैं उदाहरण नंबर तीन, राजस्थान कक्षा नंबर आठ की ये प्रश्नावली आपकी वैदिक गणित, और इसके पहुंच चुके हम उदाहरण नंबर तीन तक। अब आपको ये उदाहरण दिया गया है संख्या नवासी बासठ चार सौ छब्बीस की ग्यारह से भाजकता की जांच कीजिए। अब भाजकता का अर्थ क्या होता है कि यानी कि ये जो संख्या दी गई है ना, इसके अंदर हम ग्यारह का भाग दें, अगर शेषफल क्या आए, जीरो आए, तो हमारा ये क्या होगा, ग्यारह से भाजित होगा। मैं एक बार आपको ये जो नवासी नवासी बासठ और चार सौ छब्बीस, इसमें ग्यारह का भाग देके आपको पूरा समझा देता हूं। अगर ग्यारह का भाग पूरा पूरा चला गया तो वो क्या होगा, ग्यारह से भाजित होगा और शेषफल जीरो आए। तो देखो ग्यारह से हम भाजित करते हैं, ग्यारह अंठी अट्ठासी, नीचे क्या बचा एक, यहां पर देखो दोस्तों एक बचा, उतारा छह, ग्यारह एकम ग्यारह, बचा कितना, छह में से एक गए पांच, अब आगे कितना है दो, ग्यारह चौके चौवालीस, तो बताओ दो में से चार जाएगा नहीं तो इससे एक हासिल किया, या बारह, बारह में से चार गए तो बचे आठ, फिर उतारा चार, ग्यारह ग्यारह चौक चौवालीस, ग्यारह पांच पचपन, ग्यारह छिकाने छियासठ, ग्यारह संती ग्यारह सैंतीस, ग्यारह छिकाने छियासठ, ग्यारह सैंतीस सतहत्तर, ठीक है। तो यहाँ चौदह में से सात गए तो बचे सात, आगे क्या है दो, तो उतारा दो, ग्यारह छिकाने छियासठ, अब इससे एक हासिल लिया बारह, बारह में से छह गए तो छह, और यहां पर कितना है छह, तो ग्यारह का भाग दो, ग्यारह छिकाने छियासठ। तो बताओ शेषफल क्या बचा, शेषफल शेषफल बचा जीरो। और हमने ग्यारह से भाजकता की जांच वाला नियम जब पढ़ा था उस समय मैंने आपको क्या कहा गया कि यदि कोई संख्या दी गई है उसके अंदर शेषफल शेषफल यदि शेषफल क्या बचे जीरो और ग्यारह, तो वो क्या होगा हमारा ग्यारह से भाजन होगा। अगर यहां पर शेषफल ग्यारह बचता तो भी उसका अंदर ग्यारह का भाग चला जाता, और यदि जीरो बचा है तो वो क्या है ग्यारह से भाजित, यानी कि ग्यारह से भाज्य है। लेकिन इस क्वेश्चन को दोस्तों, ये जो आपको संख्या दी गई है इस क्वेश्चन को मैं थोड़ा अलग तरीके से कराऊंगा, ठीक है। तो आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। हमें संख्या क्या दी गई है, संख्या दी गई है नवासी बासठ चार सौ छब्बीस, यह आपको संख्या दी गई है। अब आपको पता है कि सम अंक कौन से कौन से होते हैं। ये होता है स्टार्ट करते हैं तो वो होता है विषम, उसके अगला दूसरा होता है सम, ये विषम होता है।
ये विषम, तीसरे नंबर वाला भी विषम, फिर पांचवें नंबर वाला भी विषम गिनती में, सातवें नंबर वाला विषम। गिनती गिनते हैं, जैसे मान लो एक दो तीन चार पांच छह, तो विषम कौन सा कौन सा होता है? एक नंबर विषम होता है, तीन नंबर विषम होता है, फिर पांच नंबर विषम होता है, फिर सात नंबर विषम होता है। और सम कौन सा होता है? दो नंबर, चार नंबर, छह नंबर, यानी कि दो का पूरा पूरा भाग चला जाए। तो हम स्थान देखते हैं, इसमें स्थान देखेंगे तो यहां से स्टार्ट करते हैं। ये पहले नंबर वाला स्थान क्या होगा? विषम। फिर तीसरे नंबर वाला स्थान क्या होगा? विषम। फिर पांचवें नंबर वाला स्थान विषम, फिर सातवें नंबर वाला स्थान विषम। तो ये कौन से हैं? विषम अंक। कौन से अंक है? विषम अंक। अब सम अंक देखने हमें, दो, दूसरे नंबर वाला, फिर चौथे नंबर वाला, फिर छठे नंबर वाला, दूसरा, चौथा, छठे स्थान देखने आपको। ऐसे नहीं कि ये विषम है ये सम है, अंकों का कोई मतलब नहीं है, आपको चेक करना है स्थान। अब देखो दोस्तों, हमें विषम अंक देखने हैं। सबसे पहले विषम अंक माइनस सम अंक। अब देखो विषम अंक के स्थान पर कौन कौन से स्थान है? एक तो विषम अंक, एक तो छह है, पहले स्थान पर छह है, फिर तीसरे स्थान पर चार है, फिर चार के बाद पांचवें स्थान पर छह है, ठीक है, और फिर सातवें स्थान पर आठ है। ये तो है हमारे विषम अंक। फिर माइनस, फिर सम स्थान पर कौन कौन से, एक तो ये है, एक ये है और एक ये है, यानी कि दो प्लस दो प्लस नौ, ठीक है। अब इनको जोड़ना है और इनको घटा देना है। तो देखो छह चार कितने हो गए? दस, दस और छह ये हो गए सोलह, सोलह और आठ कितने हो गए? सोलह और आठ हो गए आपके चौबीस। उसके बाद माइनस, अब देखो दो और दो कितने हो गए? चार, चार और तीन कितने हो गए? तेरह, ठीक है। ये आए चौबीस विषम अंक और सम अंक आए तेरह। अब चौबीस में से आपको क्या करना है? तेरह को घटा देना है। चार में से तीन गए, एक बचा, दो में से एक गया, एक बचा। तो बताओ शेषफल क्या आया, यानी कि उत्तर क्या आया हमारा ग्यारह। और मैंने जब नियम पढ़ाया था या नियम थोड़ा सा मेरे चेंज रह गया था, ठीक है। तो अगर दोस्तों शेषफल क्या बचे, भाजकता वाले नियम में लिख लेना, अगर शेषफल बचे जीरो और ग्यारह तो उसका क्या आता है उत्तर, हमेशा एक आता है। तो मैं इस क्वेश्चन को इस प्रकार कराऊंगा, आपके जितने भी क्वेश्चन है ना आप इसी तरीके से करना, आपको बहुत इजी लगेंगे। अगर नियम थोड़ा सा आपकी किताब में थोड़ा हार्ड है तो ये बहुत अच्छा है। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और आपके आंसर आ जाएंगे।